Welcome back everyone, welcome to civil services study. Practice set number 136 लगाते हैं UPPCS के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है मैंने, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 136 तक पहुँच सकते हो। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन जो है वो करेक्ट है? पहला स्टेटमेंट है, राष्ट्रपति जो है वो कार्यपालिका का वास्तविक प्रधान होता है, जबकि प्रधानमंत्री कार्यपालिका का नाम मात्र का मुखिया होता है। केंद्रीय मंत्रिपरिषद राष्ट्रपति को कार्य संपन्न कराने में परामर्श देती है। इस परामर्श को मानने के लिए राष्ट्रपति बाध्यकारी होता है। बताइए, केंद्रीय मंत्रिपरिषद राष्ट्रपति को कार्य संपन्न कराने में परामर्श देती है और इस परामर्श को मानने के लिए राष्ट्रपति बाध्यकारी होता है क्या? देखिए, पहला जो स्टेटमेंट है, राष्ट्रपति कार्यपालिका का वास्तविक प्रधान नहीं होता, नाम मात्र का प्रधान होता है। जो वास्तविक मुखिया है वो प्रधानमंत्री है। ठीक है, गलत है पहला वाला स्टेटमेंट, और दूसरा वाला जो है वो करेक्ट है। तो भारत की संसदीय व्यवस्था में राष्ट्रपति नाम मात्र का प्रधान होता है, जबकि वास्तविक मुखिया होता है प्रधानमंत्री। ठीक है, नॉमिनल हेड है प्रेसिडेंट और रियल हेड है पीएम। देखिए, भारत की सभी कार्यकारी शक्तियां जो हैं राष्ट्रपति के नाम से ही चलती हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद चौहत्तर यह प्रावधान करता है कि प्रधानमंत्री के नेतृत्व में एक मंत्रिपरिषद होगी जो राष्ट्रपति को कार्य संपन्न कराने में परामर्श देगी और इसके परामर्श को मानने के लिए राष्ट्रपति बाध्यकारी होगा। यही उसकी शक्तियां जो हैं वो कम पड़ जाती हैं। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के प्रसाद पयंत्र पद धारण करते हैं? कौन कौन है राष्ट्रपति के प्रसाद पयंत्र? राज्यों के राज्यपाल तो हैं, महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया ये भी हैं, प्रधानमंत्री भी प्रसाद पयंत्र ही है, और अन्य मंत्री मतलब मंत्री परिषद के मंत्रीगण। तो सारे के सारे प्रसाद पयंत्र हो गए, तो इसके वन टू थ्री फोर हो जाएगा इसका आंसर डी। तो देखिए, यह सभी राष्ट्रपति के प्रसाद पयंत्र पद धारण करते हैं। प्रसाद पयंत्र का यह अर्थ यह है कि राष्ट्रपति कभी भी इन्हें पद से हटा सकता है या यह अपना कार्यकाल समाप्त होने से पहले ही अपना त्यागपत्र जो है राष्ट्रपति को दे सकते हैं। भारत की संसदीय व्यवस्था में राष्ट्रपति कार्यपालिका का प्रमुख है, लेकिन नाम मात्र का प्रधान है। भारत की सभी कार्यकारी शक्तियां राष्ट्रपति के नाम से ही चलती हैं। वह अंतर्राष्ट्रीय संधियों के बारे में उपबंध बना सकता है। वह भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति प्रधानमंत्री की सलाह पर करता है। इस तरह से ये दोनों इसके जो है प्रसाद पयंत्र अपने पद पर बने रहते हैं। इसके प्रसाद पयंत्र अपने पद पर बने रहते हैं।
क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, बताइए कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, संसदीय सरकार को कैबिनेट सरकार या उत्तरदायी सरकार या सरकार का वेस्टमिंस्टर स्वरूप भी कहा जाता है। यह भारत, अमेरिका, ब्राज़ील, रूस और श्रीलंका आदि में प्रचलित है। राष्ट्रपति शासन वाली सरकार को गैर उत्तरदायी सरकार या गैर संसदीय सरकार या निश्चित कार्यकारी व्यवस्था भी कहा जाता है। यह ब्रिटेन, जापान, कनाडा में प्रचलित है। भारत का संविधान केंद्र और राज्य दोनों में सरकार के संसदीय स्वरूप की व्यवस्था करता है। बताइए कौन सा करेक्ट है। देखिए, पहली बार तो पहली बात तो राष्ट्रपति शासन वाली सरकार जो है वो ब्रिटेन में नहीं है, ठीक है, अमेरिका में है, और कहाँ पर है, रूस में है, और कहाँ पर है, श्रीलंका में है। तो गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। संसदीय सरकार को कैबिनेट सरकार या उत्तरदायी सरकार कहते हैं, तो ये अमेरिका में नहीं है, तो इसकी वजह से ये पहला वाला भी गलत हो गया। तो पहला गलत है, दूसरा भी गलत है, तीसरा वाला स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सही बताना है ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए, संसदीय सरकार को कैबिनेट सरकार या उत्तरदायी सरकार या सरकार का वेस्टमिंस्टर स्वरूप भी कहा जाता है। ये भारत, ब्रिटेन, जापान और कनाडा आदि में प्रचलित है। और राष्ट्रपति शासन वाली सरकार को गैर उत्तरदायी सरकार या गैर संसदीय सरकार या निश्चित कार्यकारी व्यवस्था भी कहा जाता है। यह है अमेरिका में, ब्राज़ील में, रूस में और श्रीलंका में, याद रखना इसको। भारत का संविधान केंद्र और राज्य दोनों में सरकार के संसदीय स्वरूप की व्यवस्था करता है। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर कथन कारण वाले और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। ये दोनों करेक्ट होंगे, एक दूसरे की व्याख्या कर रहे होंगे तो उत्तर ये होगा। ये दोनों करेक्ट होंगे, एक दूसरे की व्याख्या नहीं कर रहे होंगे तो उत्तर ये होगा। इनमें से कोई सही गलत होगा तो उत्तर सी या डी में से दिया जाएगा। पहला स्टेटमेंट कथन कहता है कि अनुच्छेद चौहत्तर और अनुच्छेद पचहत्तर में केंद्र के लिए संसदीय व्यवस्था का उपबंध है। अनुच्छेद एक सौ तिरसठ और अनुच्छेद एक सौ चौंसठ में राज्यों के लिए संसदीय व्यवस्था का उपबंध है। दोनों स्टेटमेंट अलग अलग बातें कर रहे हैं। ऊपर वाले स्टेटमेंट सेंट्रल से रिलेटेड है, नीचे वाला जो अनुच्छेद है वो है राज्यों से रिलेटेड, और ये दोनों के दोनों एकदम करेक्ट हैं, व्याख्या एक दूसरे की कर नहीं रहे। अब अनुच्छेद चौहत्तर अनुच्छेद पचहत्तर में केंद्र के लिए संसदीय व्यवस्था का उपबंध है तो है क्योंकि संविधान में लिखा है, ठीक है। अनुच्छेद एक सौ तिरसठ और एक सौ चौंसठ में राज्यों के लिए संसदीय व्यवस्था का उल्लेख है। तो कथन और कारण दोनों सही हैं, लेकिन जो है जो कारण है कथन की सही व्याख्या नहीं करता है, इसलिए इसका आंसर जो है वो बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। राष्ट्रपति द्वारा निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति की जाती है? भारत के महान्यायवादी की, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश एवं अन्य न्यायाधीश की, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश एवं अन्य न्यायाधीश की, राज्यों के जिला सत्र न्यायालय के न्यायाधीश की, यानी डिस्ट्रिक्ट जज की। सुप्रीम कोर्ट के जज हो गए, हाई कोर्ट के जज हो गए, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जज हो गए।
भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के जजों की नियुक्ति भी राष्ट्रपति द्वारा ही की जाती है। जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जज होते हैं उनकी नियुक्ति करते हैं राज्यों के राज्यपाल। तो फोर्थ को एलिमिनेट करिए, इसका आंसर हो जाएगा वन टू थ्री। अगर आपसे ये पूछा जाए कि इनमें से कौन कौन राष्ट्रपति के प्रसाद पयंत्र है तो केवल ऊपर वाला। तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जो जज हैं उनकी नियुक्ति राज्यों के राज्यपाल करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। इनमें से कौन सरकार की व्यवस्था का नेतृत्व करता है? वह मंत्रिपरिषद का, संसद का और सत्तारूढ़ दल का नेता होता है और वह भारत के या सरकार के संचालन में एक महत्वपूर्ण एवं अहम भूमिका का निर्वहन करता है। ये लोकसभा स्पीकर नहीं है, राज्यसभा का सभापति नहीं है, ये राष्ट्रपति नहीं है, ये है प्रधानमंत्री। ठीक है, तो देखिए सरकार की व्यवस्था में प्रधानमंत्री नेतृत्वकर्ता की भूमिका निभाता है। वह मंत्रिपरिषद का, संसद का और सत्तारूढ़ दल का नेता होता है। इन क्षमताओं में वह सरकार के संचालन में एक महत्वपूर्ण एवं अहम भूमिका का निर्वहन करता है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा या सी संसदीय सरकार की विशेषताएं हैं? कौन कौन सी इसमें संसदीय सरकार की विशेषताएं हैं? दोहरी कार्यकारिणी संसदीय सरकार की विशेषता है। राष्ट्रपति का नियंत्रण तो अध्यक्षात्मक शासन की व्यवस्था है, गलत है। बहुमत दल के नेता का शासन, सामूहिक उत्तरदायित्व, तो ये संसदीय सरकार की व्यवस्था है। तो एक तीन चार इसका आंसर हो जाएगा, दो से एलिमिनेट हो जाता पूरा का पूरा ये। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन से संविधान संशोधन राष्ट्रपति के लिए मंत्रिपरिषद की सलाह को मानना अनिवार्य बना दिया? कौन से संविधान संशोधनों ने राष्ट्रपति के लिए मंत्रिपरिषद की सलाह को मानना अनिवार्य बना दिया? जैसे ऊपर आपने एक स्टेटमेंट में पढ़ा था, ठीक है, यही इसको नॉमिनल हेड बना देता है और नाम मात्र का मुखिया बना देता है और रियल पावर चली जाती है प्रधानमंत्री के पास, जैसे कि आप देख रहे होंगे वर्तमान में भी तो सालों से ऐसे ही होता आया है। तो बयालीसवां और चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम सी। तो देखिए 42 और 44 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट क्रमशः 1976 और 1978 ने राष्ट्रपति के लिए मंत्रिपरिषद की सलाह को मानना अनिवार्य बना दिया। यहाँ एक बात का और ध्यान रखिए, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से जाना जाता है। इस संविधान संशोधन में सबसे ज़्यादा प्रावधान किए गए हैं और उदाहरण के तौर पर यदि हम समझें तो संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता जैसे शब्दों को इसी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट में जोड़ा गया बयालीस में। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। इनमें से कौन सी संघीय सरकार की विशेषता है? संघीय सरकार की कौन सी विशेषता है? स्टेटमेंट के साथ बताना है। दोहरी सरकार होती है संघीय सरकार में, लिखित संविधान होता है संघीय सरकार में, कठोर संविधान होता है संघीय सरकार में, संविधान की सर्वोच्चता होती है संघीय सरकार में, स्वतंत्र न्यायपालिका होती है संघीय सरकार में। अगर इसकी एकात्मक सरकार का एग्जाम्पल देना हो यहाँ पर तो कठोर की जगह का लचीला संविधान होगा, तो एकल सरकार की व्यवस्था हो जाएगी, स्वतंत्र न्यायपालिका की जगह एकल न्यायपालिका होगी, तो एकल सरकार की मद या अध्यक्षात्मक सरकार की जो है वो विशेषता हो जाएगी। ये पूछ लेते हैं, इंपॉर्टेंट होते हैं सारी की सारी विशेषताएं फिलहाल संघीय सरकार की ही हैं। तो one two three four five इसका आंसर हो जाएगा डी। तो देखिए दोहरी सरकार हो गई, लिखित संविधान, कठोर संविधान, संविधान सर्वोच्च है, स्वतंत्र न्यायपालिका है, द्विसदनीय विधायिका है, राष्ट्रीय एवं क्षेत्रीय या राज्य सरकारों के बीच शक्तियों का विभाजन, ये सारी की सारी जो है संघीय सरकार की विशेषताएं हैं। दस प्रश्न, क्वेश्चन नंबर दस है, अंतिम प्रश्न है ये। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, दो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा इनमें करेक्ट होगा। पहला स्टेटमेंट है, रक्षा, विदेशी मुद्रा, संचार संबंधी मामले केंद्र सरकार के अंतर्गत आते हैं। सार्वजनिक व्यवस्था, स्वास्थ्य, कृषि, स्थानीय सुशासन आदि मामले राज्य सरकारों के अंतर्गत आते हैं। बिल्कुल ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं और सी है इसका आंसर। तो देखिए भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन किया गया है। इसमें सातवीं अनुसूची में केंद्र सूची के मामले, राज्य सूची के मामले एवं समवर्ती सूची के मामलों का उल्लेख किया गया है। केंद्र सूची के मामलों पर सेंट्रल गवर्नमेंट कानून बनाएगी, राज्य सूची के मामलों पर स्टेट गवर्नमेंट कानून बनाएगी और समवर्ती सूची के मामलों पर सेंट्रल भी बनाएगी और राज्य भी बनाएगी। लेकिन यदि समवर्ती सूची के मामले पर कोई विवाद पैदा होता है तो उसमें जो अंतिम निर्णय होगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट का होगा, यानी केंद्र सरकार का होगा। ठीक है, और इसके द्वारा जो बनाया गया कानून होगा, ऐसा बनाया गया कानून को ना तो केंद्र सूची में रखा जाएगा, ना राज्य सूची में रखा जाएगा और ना ही समवर्ती सूची में रखा जाएगा। ऐसे कानून को तो अपशिष्ट सूची में रखा जाएगा। ठीक है, ये बात समझ में आ गई होगी। चलिए, तो पॉलिटी के प्रश्न थे इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट है इनकी ये एक्सप्लेनेशन, इसकी प्रैक्टिस कम से कम एक बार कर लेना। धन्यवाद। हर दिन टेस्ट सीरीज चलाई जा रही है, इसका लाभ उठाते रहिए। फॉर्म आप भर सकते हो, तेरह जून का एग्ज़ाम है यूपी PCS का और सत्ताईस जून को है यूपीएससी सिविल सेवा का।